तो सबसे पहली बात नए स्टूडेंट्स के लिए कि पुतर बोर नहीं होना काफी इंटरस्टिंग चीज़े हैं काफी मज़े से हम पढ़ रहे थे हमने पहले चैप्टर पड़े इंजॉय में हमने पढ़े हैं लेकिन आपकी नसीब ऐसे हुए है जब आपने जॉइन किया त मतलब जिसमें चीज़े हमने लिखनी होती है एक होता है आपकी खल में असान कोन सा होता है और इन दोनों की पेपर में फर्ग क्या होता है मतलब यह नहीं बताना कि उसमें टीक लगाने होता है इक्जेक्टली एमसी क्यूज में जहां पर आपका पेपर है आपके स्ट्रांग होने चाहिए रटा नहीं होना चाहिए तू ठंड मौल में लगा रहे पाई यह किसी तरह ठंडा चला रखा है उपर आपने इसको हाज लगा है यह परफ होने वाला है जो यह पोर्षण होता है उसके अंदर आपका लॉजिक टेश्ट नॉजिट टेस्ट होता है वह कहीं से भी अम्सीडी सेचंट सीन होगी ही नहीं देखिवी नहीं होगया आपके ज्यादा स्ट्रॉंग होने चाहिए ठीक है आज हम क्या करते हैं आईटी का चैप्टर शुरू करते हैं और कोशिश करते हैं कि जितना आप इसको खतम कर सके हम करें इससे जान ठुड़ाई जाए जितना जल्दी हो सके यह सारी चीज़े कॉमन है आगे चलके मिश्किल स्टार्ट होने वाली है उनको भी आपने बिल्कु सब्सक्राइब करने वाला सेटप इंफॉर्मेशन सिस्टम वाओ माश्याला इंसानों का और आईटी का आपस में कंभीनेशन जो है वो मिलके इंफॉर्मेशन सिस्टम बनाता है ठीक होगे शिस्टम से मुराद होता है कि जहां पे कोई ऐसा सेटप या टेक्नॉलजी या टेक्नीक्स जिसके जरीए आप इंफॉर्मेशन को कटक करते हैं क्लेक्ट करते हैं आप आउब बीट्ड जो है व़िए करते आउके सांफि अकल ने फिर कंभील उसके कंप्यूटर सिस्टम के बारे में मैं पड़ा है एंद उसके मुक्तलिक या ओंपोटनेंट के कि ये कंभील मोले ली को का कौन से कि बतले हैं कौई अब मुजह कुछ कुछ के और उसके अपर बोल रहा था उसके अपने आप बताओ ना में शीपियू शीपियू होता क्या है sipu full form क्या है अशाबाश इसको क्या कहा जाता है normal language में computer क्या होता है ब्रेन होता है अच्छा तो बताओना कि इसकी अगरद स्वांध का पाड़ नहीं है यह एक्तर पर यह आप जब सब पर रहे होते हैं सारे की टाइप से ही तो है लेकिन आपके सलेवर्स का पाड़ नहीं है मुझे चलो कुछ इंपुट डिवाइसेस की इग्जेंपल्स बताओ अधिक हो गया आउट्पुट डिवाइसेस की बताओ अधिक है डिस्प्लेइब ठीक है ओसी आर क्या होता है के करता है की है अन्य हम प्री प्रिंटेट्ड प्रीप इपर्सक्ट को मर्करवक्र और क्या होता है एक और यह चाहितम्त इस सवर्वप्र और मैंने अधेकल बताइब खशला दो कि चैक्स के ऊपर हाँ चैक्स के ऊपर जो है वह यह यूज वा हो रहा होता है अच्छाझ के या यह तरह की आउट पीति कि यूज हुज होता है इंपूट देता है भाई question पूरा पढ़ा करो समझा करो question क्या हो रहा है यह input देता है किस तरह एंपूट देता है पिक्टोरियों देता है और पेक्षेल गहरा शाबाज ठीक है यह सारी चीज़ है पिक्चर विज्वल इंपुट जो है वह परवाइड करता है अच्छा क्या स्कैनर ओस्यार भी होता है कैसे मुझे कोई इग्जेंपल बताओ स्कैनर ऑसीआर भी होताया कि यह होता है एक ठ्रीक होता है जो यह किसी पिक्चर को टेक्स्ट में करते हैं तो इसके लिए उस यह उताओ कि अब मुझे कोई एक प्रैक्टिकल सा आज हमें एक प्रैक्टिकल करेंगी कि और यूस कैसे होता है अब पहले तो मुझे बाद कामन सिंस क्या कहती है कि स्कैनर ओस्यार हो सकता है मतलब हमारे पास एक तस्वीर है एक मिनट दीजिए वेटर मुझे थोड़ा साथ कि अब मुझे थिखाओ एक नोट मुझे थिखाओ एक नोट मुझे थिखाओ रख ट्रट कि अब दीजिए कि मैरे आइसके नोट में सकता हूं मैं कैसे लेगे जा शक्ता हूं इस पेज को है सकैनर के जरिए लेकर जाओंगा लेकिन क्या स्कैनर के जरीए इमेज आएगा यह वर्ल्ट फायलाइगी मैं लिख सकता हूं और हूं को कि कैसे हैंं आपके मोबाइल में आपके मॉबाइल में सकैनर यह कंणर है आपूसे मुझे वर्ड साकर करें कि कि Só है आडुए इसका प्रेक्टिकले चीजह मैं आपको बता रहा हूं जो अभी तक हमारे यहां अच्छे अच्छे पुराने पुराने एक्सपीरियंस लोग उनको भी नहीं आ रहा हूं कि अब रहा हूं बताऊ ना मुझे यार क्या बताया है हाँ पर क्या आया है स्लूशन नो सर कैसे होगा मुझे बताओ ना कोई करके दिखाओ क्रें कि इसको मुझे इस तरह के फॉर्मेट में कंप्यूटर के अंदर लाके दिखाओ यह मुबाईल के अंदर लाके दिखाओ के इसके अंदर लिख सका हूं पर यहां पर लिखा है digital cameras मैं यहां पर कुछ और लिखना चाहता हूं मैं इस word को change कर सकता है यह बाकि स्टेटमेंट मुझे सारी चाहिए मैं digital camera को editable form में आ सकता है कैसे आ सकता है कैसे करके देखे नहीं होगा जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जाए अब को मैं सखाता हूं और लिखो ओसी आर अगर इसको करो इस्टाल करो और पिर टेक्स्ट में करो टेक्समें करो जाहा हैं तो सारे सारा टेक्स्ट मिल जाएगा ठीक हो गया इसको आपने प्रैक्टिकली प्रफॉर्म करके देखना है चले जी अज हम आउट्पूट डिवाइस करते हैं आउट्पूट डिवाइस क्या होती है जो आउट्पूट देती है प्रोसेस्ट इनफरबेशन को तो मॉनीटर क्या भाई या टेलिविजन स्क्रीन की तरह है अगले हमारे पास प्रिंटर टाइप दी इनकी जैट लैजर लेजर जैट प्रिंटर वगएरा वगएरा सपीकर एंड हैड़सेट सपीकर और हैडफॉन किस तरहां के लिए यूज होते हैं वाइस आउट्पूट के लिए उसके बाद स्टोरेज डिवाइस इस यह क्या होत कि कोई भी पड़ा है कि सब्सक्राइब लगी हुई है इसके अंदर जो डेटा पड़ा है क्या यह ड्राइव आउट्पूट डिवाइस है यह नहीं है क्योंकि आउट्पूट डिवाइस से अब राद क्या है अग्या इसा डेटा जो आपको एक्स्ट्रेक्ट करके बाहर मिल जाए ठीक है कंप्यूटर आपको देदे से क्या हम कहते हैं प्रिंटर एक आउट्पूट डिवाइस है क्यों वह हमें एक पेज अलहदा करके सिस्टम से दे रहता है इसकी हाट ड्राइव को मैं इसमें से न जब भी आप इसे किसी और सिस्टम में लगाओ कि विंडो वाली चलेगी निए इसके दर सारी विंडो दुबारा करनी पड़ेगी कंफिग्यूरेशन करनी पड़ती है यह ड्राइव जो है यह सारी फॉर्मेट हो जाएगी नहीं यह हाट हाट ड्राइव चलेगी यह डेटा बीच में नहीं रहेगा जी यह इसकी सिस्टम के इसाफ से इसके अपने इसाफ से क्या हुआ है इसे किसी और सिस्टम में लगाओ कि यह डेटा नहीं होगा हाँ अब लगाएं उसमें डेटा लेकर चले जाएं इस तरह यूएस भी वह आप किसी भी सिस्टम में कहीं भी यूज कर सकते होते हैं लेकिन इसकी जो इंटर्नल हाट ड्राइव है इससे डेटा ट्रांसफर नहीं हो सकता ठीक हो गया अच्छा जी स्टोरे डिवाइसे क्या होत आ एक छोटू था ट्रक धामे शॉप स्टोर था बगेरा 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 उगें क्या भनाततों हमने एक आरन जोफ्वन अर नहीं हुले है अраж ली virtio करेंदि अब हम थोड़ से स्टोरेज ड्युवाइस को समय ने लगे हैं टिक बचा अब थोड़ से स्टोरेज ड्युवाइसस को समाचने में लगा हमारी साइड पर मैं भी गया था मैं बता है कियाम वहां पर कि मैं वहां पर आप किया हूँ यह उनकी शौप थी दे यहां पर प्डली मुसिंग पड़ी यहां पर ये एक पैर था और इसक्रिक बूल पांकष टींट बेश्टि पर सब्सक्राइटë You ये उसका शोरूम था मैं उसके पास गया और मैंने कहा कि जिनाब जी ये वाला इशिया का जो फैन है ये कितने का है ये वो कहता है जी साड़े एक्किस हजार का मैं खड़े-खड़े का तो यार को फुदा का खौफ करो अब मैं आपको एक मज़ए चीज और बीबताऊंगा कि क्या हुआ है मैंने का यार खुदा का खौफ करो मेरे भाई तो ये 17,000 का ले गया है हाला के मेरे भाई पिछले साल ले गए थे और मुझे पता भी नी था कितने का ले गए थे मेरे ख्याल में था शाइज वो साड़े सत्रा का लेके गया हुए थे अब जहारी बात है एक साल पूरा आगे हो गया था है फुल सीजान रमजान के अंदर आपको बता है तो वहीं यहीं से आता जाता है सारा कुछ आचा तो मैंने का यार मेरे बाई तो यह 17,000 का ले गए आप कहते हो जी यह 12,000 का और मैंने कहा कि आपके पास कितने पीस है किते पांच-छे पीस है यहां तो एक पड़ है किता नहीं पड़े हुआ है अच्छा चले जी कोई बात नहीं मुझे कमस्तम दो तो चाहिए यहां तो एक पड़ा हुआ है और यह भी पुराना हुआ पड़ा है मुझे तो निया पीस चाहिए जो पैकिंग के अंदर जिसके ओपर गता-गुता भ पड़ा है मैं को बिल्कुल जो घर में हमारी यहां जाके शौपिंग करती है और मैंने एक लाइन पड़ी थी उसके लिखा था कि मैं जब में अमीक साशापिंग पर जाता हूँ और दुकान वाला में को कपड़े का रेट 2300 बताता है और मुझे अपनी फिकर पढ़ जाती है कि मुझे पखड़े ना लंबा बाद है और सीरियस में ऐसा होता है मैं नहीं चाहता होता है हम कुछ तो यार बस कर तो और की करना है अच्छा जी तो वह 17 पर आ गया अब मैंने अच्छी क्या क्या उसका मैंने कहा कि आप ऐसा करें कि चले मुझे टाइम दे मैं घर में बात कर ले तो मैंने घर फॉन किया मैंने सिस्टर को का मैंने कैसी इस तरह यह जो भाई ले कहते न उसी तरह का यह और सब्सक्राइब करें तो मैंने सब्सक्राइब कर दो ले तो मैंने अच्छा ऐसी बात है फिर तो मैं डॉन करते हुए थी कि वह उनका फाइनल रेट उससे लीचे आ भी नहीं रहते तो सिस्टर का एक फैन था तो मेरी बांजी ती उसने कहा कि भाई कोशिश करना पांच जार कमजगम बचा के ले आना मैंने इद की शॉपिंग कर ले लिए इसमें से जब मैंने जा कि उसके हाथ में साथ जार रख कि कहते हैं मैं एक साल बाद वही फैन उससे भी वेतर क्वालिटी में था साड़े सत्रह का ले गया अच्छा आप मैंने उसे का जी मुझे दो फैन चाहिए कि यहां पे गुदाम है इसके अंदर हमारे आठ दस पीस इसके पड़े हुए है चार-चार पीस अर फ्रीज के पड़े हुए है यह वो अला बला मैंने का अच्छे मुझे एक बात बताओ कि यह पीछे स्टोर के अंदर जितनी आपकी चीज़े पड़ी हुई है उसके मुक कि यहां पर 10% हम भो रखते हैं जो हमारे आटम चल रहे होते हैं मतलब मैंने का मतलब समग्पर्व मैंने कहां करो मैं कहते हैं κάνता है अब कि रहां में क 12 शर्लो… काम की अभी नहीं है अगले सिजन में आएंगी अभी हम उनको यहां पर क्यों रखें अभी हम यहां पर यहां पर इस ताइम पर अगले पीस पढ़े के यहां पर तो बाकी हो जए छे धर मैंने का ठीक है थी हम यहा निकले मैंने का मुझे वो देखने हैं हम यहाँ से निकले जा रहे है जा रहे हैं जा रहे её जा रहे हैं जा रहे स tu हुब हुब जिर alors हम आ रहे थे यहां पे हमारा एक छोटा आप आपके लेके जा रहा था है यहां पर उसने पूर लिया वो था पर वो लेके जा रहा था थो भाई अब यहां पर हम देखें तो इस टाइम उसकी चीजे कहां पर मौझूद है नम्बर वॉन तो मिंन शोरूंप पर पढ़ी है यह वह चीज में यो डिक्क हो काम ओरहा है सारफ कूछ लो रहा है एक यहां पर पीछे पड़ी है यह वो है जो पैक एंड्प पड़ी है जब जब जुरूरत पड़ेगी वसे उठाकर ले आएंगे एक भाई ये भी तो यहां पर मोजूद है ये भी तो सपेस है ना जहां तो आपके घ्याल में क्या यहां पर कि तो यह जो चीज न कि हम नार्मनी देखते है compr65 created सिस्टम का पता है आपको 32-bit 64-bit पता है ना आइडिया है विंडो में देखा हुए ऑनलाइन वाली आवाम जल्दिया है जल्दिया है बचा बिल्कुल तो यह वह बसी होती है अब यह वाली जो स्टोरेज है यह वाली जो जगह इसको रैम कहा जाता है हमें पता है कि हमारे सिस्टम के अंदर रह में 4GB 8GB रह में कॉमल ली जो है वो हमारे हां 4GB चलती है और उसके बाद फिर आट जीबी 16GB होती है कई होता है यह वह वाली स्टोरेज होती है बेटा जो डारेक्टली इन यूज होती है छोटी होती है लेकिन फास्ट होती है अगर कुछ चीज चाहिए तो फॉरां उठाएंगे यह लोगा अचे ले बात है यह चोटी होती है लेकिन फास्ट स्टोरेज होती है इसका लिंक किसके साथ है इस बैक Ennd में बड़ी बड़ी स्टोरेज के साथ में जो है तो बड़ी लेकिन स्टोर है और इसको यूज कप किया ज सक्षेंडरी स्टोरेज कहा जाता है जिसको हम और यह प्राइमरी स्टोरेज होती जिसको रैम अच्छा अब यह जो हमारा गोलाम है मैं अब इसके अंदर जाहरी सी बात है कि से उनीं है ट्रक भर कि है इस बान का क्या वो यहां शोरूम पर या डारेक्ट इधर आएगा गोदाम पर यहां पर एक सड़क है यहां पर ट्रक लगा हुआ है ठीक है ओके एक मिनट एक एक अच्छा जी अब हम इसको आखो अब वहा है सकते हैं यहां पर ट्रक है यहां पर एक छोटू है जहां से चीजा है लोड आंनलोड भी हो रही है ठीक हो गया अब जाहिर सी बात है fail देखो अब हम इसको अनलाईज करते हैं कि इस वक्त चीसे मौजूद कहां कहां पर है नमबर वन यहां पर मौजूद है यह एक स्टोरेज है नमबर टू यहां पर मौजूद है जो रस्ते के अंदर है नमबर थ्री यहां पर मौजूद है नमबर फॉर यह ट्रक के साथ जो छोटो अनलोड कर रहा है उसके पास भी तो कुछ नीकुछ data मौजूद है इसको tertiary storage कहा जाता है ये जो external storage है क्या टरंक इनके बाप की भाप, प्रापल्टी है नहीं external है माल ये जो external storage को connect कर रहा है hard drive के साथ ये एक medium होता है बीच में ये छोट होता है इसको टर्षेरी स्टोरिज कहा जाता है ठीक है ओकई जी तो अब हम ज़रा चलते हैं यह सारा कुछ जो है वो किलेर होते जा का 파्राम्री स्टोरीस टारेक्टली असेसीबल यह वह होती है जो डारेक्टली असेसेबल फ्रंट डेस्क शोरोम है उसके बाद वोलेटाइल जैसे आपने पावर बंद की एक प्रोग्राम जो हमारे हां इस टाइंग चल रहा है यह वाली फाइल मैंने हार्ड डिस्क में स्टोर की हुई थी जो मेरी बुक है हमने सामने खोली हुए इसको पढ़ रहे हैं मैंने इस पर काम करना था मैंने जल्दी से छोटों को बगाया कि जा हार्ड डिस्क से लेकिया वो इसको उठाके ले आया अब यह मैं रैम के अंदर रखके यूज कर रहा है अगर यहीं पर अभी सिस्टम का सुच हिल जाता है तो यह सारो कुछ बंद हो जाएगा जब हम दुबारा अन करेंगे क्या यहां पर मौजूद होगा नहीं खतम ह तो वहां पर भी चोटा बीच में भाग रहा होता है ऐसी बात है ना तो वह जगहा भी स्पेस होती है वह भी स्टोरेज होती है जिसको तर्शिरी स्टोरेज कहा जाता है उसकी एक्जेंपल बेटा इस तरह नहीं है क्योंकि हम आइटी वाले लोग नहीं है और इसी तरह हमें डारेक्ट उन चीज़ों का भी नहीं पता और हमने वह देखी भी नहीं है अपको बस इस का पता था नहीं धाना ये तो वह चीजह नो आपके चोने की जा सकती है आप यहाँ पर उ помощ ऐसकता है क्यों हम झिसके अदर हम टैटा उजैसे उसPS लोपि कि हमारा hard disk होती है remarkable hard disk external जो होती है जो यह तमाम जो offline storage होती है जीनके दर offline data रखा जा सकता है उसको offline storage कहा जाता है चारोटराइब की storage क्ले रहे हैं पूतर हैं जी online वाली आप ऑगे बुट हो गए एक अब यह हमारा पहला component था छोटा सा बिल्कूल बेसिक सता अब असल जी बटा इस बिलूरे ड्राइब यार इस जो होती है आपने देखी थी पहले डी आती थी फिर उसके रहाद एक बिलूरे आ गई थी यह भी ड्राइब ही होती है बस यह तोड़ा सा हाई क्वालिटी फॉर के में जो मीडिया स्टोर करती है यह वो कि आपो अपंड़ के लिए कि वह उसकों डायओ में अब बारा है हाँ इस मिडुक्त करना सीधा छूच्छन करना सिधा आइक अब है मैं अगक मैं पूरे जाओ नहीं ठीक है ध्यान से बैठा करो क्यों एक बार अभी चीज़ सकीप होई आप इंग्जैम तक भी आपको दुबारा कवर नहीं को चीज़ ठीक हो गया ओके जी अब हम चलते हैं information technology and information system के उपर information technology क्या होता है application computer and telecommunication equipment का combination information technology कहलाता है मतलब इसके अंदर अभी इंसान इंवाल्व नहीं है technology से मुराद क्या है application of computer and telecommunication equipment किस लिए to store retrieve retrieve का मतलब क्या होता है वापस निकालना एक्स्ट्रेक्ट करना ठीक है transmit and manipulate data उस काम के लिए उसके मतलब होता है change करना manipulation करना और information system से क्या मुराद है complimentary network of software hardware that people and the organization use to collect filter process मतलब information system जिसके अंदर people भी involved है software भी involved है hardware भी involved है और network भी involved है यहां पर मुटलिफ word use हो है हार word की definition मौजूद है system की भी definition मौजूद है system से क्या मुराद है तमाम components जो together operate करते हैं किसी एक purpose को इसका सपैसिफिक परपस बिजनेस के अंदर उसको बिजनेस सिस्टम कहा जाता है जिस तरह के हमारे हैं ERP system होते है HRM system होते है जो human resource management system होते है inventory management system होते हैं हमारी financial modules होते है financial statement systems होते है ठीक है financial reporting system होते है इन सब का काम क्या होता है बिजनेस को accomplish करना होता है बिजनेस टास्क को हो ठीक हो गया information system all system and procedure involved in collection storage production and distribution of information हम यह उपर तगरिबन देख चुका है information technology भी हो गया information management से क्या मुराद है information management से मुराद है जो information हमारे पास मुझूद है उनको use करना collect करना control करना analyze करना distribute करना retrieve करना कुछ भी करना जो होता है वो basically क्या कहलाता है information management element of system system से क्या मुराद है सबसे पहले हम देखो component जो आपस में मिल के क्या करते है अप्रेट करते हैं किसी एक purpose को अचीव करने के लिए system क्या है मुक्तलिफ component का combination है जो किसी purpose को अचीव करने के लिए बान रहा है ठीक है अब जाहरी बात है कि system जो है उसके कुछ ना कुछ अरिमेंट होंगे number one goals मतलब एक purpose होना चाहिए उसका कि definition में देखा था कि system क्या होता है कोई purpose अचीव करने के लिए होता है तो purpose गोल ही तो होते हैं ठीक है अच्छा जी उसके बाद inputs system को क्या होता है हमने क्या पढ़ा यहां पे a set of interacting components that operate together to accomplish purpose वो कहता है कि सबसे पहले तो हर system का एक goal होना चाहिए उसके बाद inputs होने चाहिए मतलब कोई ना कोई ऐसा mechanism हो जिससे आप system को information ले सके input कर सकें ऐसी बात है मिसाल के तौर पे हमारे हाँ यह इसी मौजूद है इसको इसके उपर क्या temperature इसाथ चल रहा है कि 16 चल रहा है कि इसको क्या से पता चला गए 16 पर चाल रहा है कि इसको सामने 16 आ रहा है कि लिका हूँ है इसको किसने का आगे 16 पर चलना यह पच्चीज में क्यों नहीं चाल रहा है कि भाइं हमने इंपुट दीना इस रिमोट से इसको अगर हम इनपुट ना दें से कि यह बंद पड़ा था हमने वह से बट्रान क्या अलेक्ट्रीचिज सप्लाई हो एक इसको लेकिन जब तक हम यहां से इसको कमार्ण नहीं देंगे अन करने की इंपूट करने की ओपन करन हुआ है कि इसके इस नहीं कर देखो इसके नहीं चाहिए कि अगर थिसके नहीं का एक चाहिए है इसके अदर 003 कि होनay से जाहिए इसके अनर अ चाहिए जो उस information को process करे कि उसको use कैसे करना है process किसी भी information को usable form में लेके आना raw data को usable data में लेके आना फिर इस तरह उसकी output होनी चाहिए हमने इसको input आपको उसके बाद environment हर सिस्टम का एक environment होता है इसके इंवार्मेंट किया है इसी से इंपूट ले रहे है इसी से और इसी से वह processing इसी कही साफ से कर रहा है इसी रूम को उसने 16 पे रखना है ना कि उसने पूरे लहुर को 16 पे रखना है तो इसका एक environment है जिसके ने काम करना है इसकी boundaries होना वही चीज़ है भाई इसका environment बाउंडरीज में इसने काम करना है ठीक हो गया और इसी तरह बाउंडरी होनी चाहिए लिमेट्स होनी चाहिए इनवार्मेंट की तो यह अब सिस्टम की रेविनेशन क्लियर हुई है कि नहीं होई तो यह चीज़ें क्लियर होई थी नहीं वह रवियन ही होती है अब आपको क्लियर हुए सारा कुछ एक्जैक्टली तो सिस्टम क्या है किसी परपस को अचीव करने के लिए डिफरेंट कंपोनेंट मिलके जब काम करते हैं तो उसको सिस्टम कहा जाता है अब दो तरह के सिस्टम होते हैं जिन पर इंवार्मेंट का कोई असर नहीं है मिसाल के तोर पे हमारे हाँ एक पूलर पंखा लगा हुए हम जब उसको करते हैं क्या वह हमारे इंवार्मेंट को अनलाइज करता है अन्य वाद चलता रहता है शाम तक इस चीज़से बेफिकर होके कि कितना टेमपरेश चाल रहा है मतलब क्या इंवार्मेंट के उसके ओपर कोई फर्क नहीं है लेकिन जैसे यह को पर इंवार्मेंट का शोलां को पहुंचेगा यह क्या करेगा इन्वार्मेंट का इफेक्ट ले रहे ना ये ये मैं आपको बहुत प्रेक्टिकल इसे बात करते हैं तो एक ऐसा सिस्टम जो इन्वार्मेंट से इफेक्टी नहीं हो रहा हूं हमारे मुबाइल जो है इनके अंदर ओपन लूप सिस्टम होता है ये इसके अंदर सेंसर होते हैं मिसाल के दोर पर हम क्या करते हैं इसके अंदर सेंसर होते हैं ये इन्वार्मेंट सा इफेक्ट होते हैं तो दो तरह की सिस्टम होते हैं उपन सिस्टम वो सिस्टम जिनके उप वार्मेन्ट का कोई इफेक्ट नहीं होता ओपन सिस्टम जिनके ओपर इंवार्मेंट का इंफेक्ट होता है और इंवार्मेंट की इंपुट आउट्पुट से उसको फर्क पड़ता है system adoption open system will adopt to their environment with varying degree of extremity जो ओपन सिस्टम होता है अब जाहर इसी बात है कि उसने इंवार्मेंट को अक्सेप्ट करना है इंवार्मेंट से इंपुट ले रही है अब इंवार्मेंट से जो इंपुट ली जाती है वो यह खुद अनलाइज करेंगे न यह टेंपरेचर 16 हो गया जो चैनल करना में वह बात नहीं का रहा है अब मैंने कहा कि इसको कैसे पार चलेगा टैम्परेचर शोला पर होगे यह यह शिए कि लेकिन सेंशर को कैसे पते चले इतने पर टैमपरेचर 16 यह बीस नहीं होगा मतलब इसका यह है नहीं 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 सोला कौन सो इंवार्मेंट का टेंपरेशर पाई रूम टेंपरेशर बाइस होता है यह तो बचारे शहर्व्यार को हमने ठंडा करना सोला में चुलाया हुए अब मैं जो बात आपसे पूछ रहा हूं कि सेंसर को कैसे पता कि यह टेंपरेशर सोला है जाहरी सी बात है कि हमने इसको कुछ रूल्स या पहले से कुछ डिफाइन करके सेंसर को भी तो दिया होगा ना सेंसर किसने बनाया हम नहीं बनाया अपने घरों में वो देखा है अल्टोमेटिक टैंक यह पानिवादी जैसे वह मंदा लोटा पर चलना शुडू हो जाती है उच्छोड़ शूड़ी टैंकी को कैसे बता चलता है कि यह की खाली हो गई है कि उसके दर एक बाल होती है प्लास्टिक की वो जैसे जैसे पानी भरता जाता है ऊपर उड़ती जाती है एक specific लेवल पर आके motor को अड़र देती है कि बंद हो जाएंज अभ वो बाल क्या उसके अंधर दिमाग मुजूद और उसको पता है कि जब यह temperature इस डिगरी पर आजाए इस लेवल पर आजाए तो तुम नहीं कहना है कि यह 16 होगे मतलब यह ओपन सिस्टम होता है हम इसको प्रिये डिटर्मिंट रूल्स देते हैं जिसकी बेसिस के उपर यह अनलाइज करता है चीजों को समझाई हमने पहले रूल दिये सेंसर को ना हमने रूल सेंसर को दिया कि यह temperature इतना जब तुझे ठंडा होने लाग जाए काम ना शुरू हो जाए फिर तुझे कहना है कि यह 16 है नहीं तो यह 16 नहीं है एसी बात है ना जिस्तिना कि हमसे कोई लहोर में बंदा अड्रेस पूछता है हम कहते हैं जी तुझे जाते फिर कब हो जाए फिर सच्चे हो जाए अ तो लिहाज़ा अब हम उसको क्या कर रहे होते हैं बैसिकलिए उसको हम गाइड कर रहे हैं कि देखो भाई आप जाते हैं जब उसे डिटेल में इस्ट्रक्शन दे और हम चाहते हैं कि अगर वह पहुंचे तो हम उसे कहेंगे तक आपने जाना है रस्ते में एक दो मोड सेम इसी तरह सेंसर को हमने बताया कि जब तक तुम कांपने न लग जाओ जब तक शहर्यार मीन में न चला जाए तब तक तुमने मांड नहीं करना कि टेंपरेचर सोला हो गया तो लहाज़ा प्रीडिटर्मेंट रूल होने चाहिए इस तरह प्रिटिक्टेड ऑपरेशन होने चाहिए मतलब इसके जो अपरेशन या आउट्पुट हो वो हमें प्रिटिक्टेबल होने चाहिए मतलब हमें पता हो कि इसके किस्तने तरहां क्या आउट्पुट आ सकते है ठीक है, से अब system में इसके कितने तरह के output आ सकते हैं, मिसाल के तोर पर अगर ये inverter होता, sorry वो जो होता है, सर्दियों में वो करता है, गरम होता है और गर्मियों में ठंडा हो जाता है, वो ही है, तो इससे कितने तरह की input आ सकती हैं, तो हमें पता होना चाहिए ओपन सिस्टम के लिए हमेशा हमें पता होना चाहिए कि इसके कौन-कौन से आउट्पुट आ सकती है ठीक है उसी हिसाब से फिर हम उसको डेटा बगएरा देंगे इसी तरह गिविंग प्रेडिक्टेबल आउट्पुट एग्जैंपल इंक्लिव म इस और सब्सक्ति आती है अब यह बिटो टरह को दो है क्लोग्रोग कंट्रोल क्लोग क्या होते हैं बचा क्लोजदुप कंट्रोल है इंभिट आफ टई ठाट सदी शेटिए पत लिडिषा और साजी एगित अविंव कु यह व्पनलुस ही हम फॉका बेंटुण फिर फोन स्पाइप सिस्टे इस और इस टेबल फोर यृट के पाम सिस्टेब में रिलतिवग कि दिनमोंगी कि अविर्माइब्स को रौन उन्ट वार्मार्मेंट प्रिया को विस्टेजदा में इक। इसका भी तो परपास होता है इसके भी तो रूल जैडुलेशन होते हैं यह भी तो किसी कामन अब्जेक्टिव को चीव करने के लिए यूज हो रहा होता है तो लहाजा अब यह लूप का मतलब यह सारी टेकनिकल वर्ड यह सब कंप्यूटर आइटी की चीज़े हैं इनको मिस्तरा नहीं कर सकते हैं ठीक है कि इसका मतलब क्या है अगर हम लूप की बात करें वैसे इसमें हां मतलब कर देना उसको लूप का जाता है जिस तरह कि हम बाद उकात म्यूजिक सुनते हुए लूप कर देते हैं को बार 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 रिपीट होई जाए ठीक है अब आईटी की टरम्स हैं तो यह बहुत डिफरेंट वाली चीज़े और डिफरेंट है ठीक है ओपन लूप कंट्र लोग को आपका मोबाइल ओपन सिस्टम आपका मोबाइल ओपन सिस्टम है क्लोज सिस्टम है इसके अंदर कंट्रोल है यह नहीं है अब कंट्रोल भी तो दो तरह के आपका जो फिंगर्प्रिंट सेंसर है यह ओपन कंट्रोल सिस्टम की बात हो रही है तो डिफरेंट चीज़ें की एलिमेंट क्या होता है पढ़ा है सब्सेपर मेंशन शिस्टम प्राइब अडप चाहिए जिसको वह औरमाइज़ डरा इटा देटा बेस माजूद होनी चाहिए और अर्गनाइज करके रख सके थीग है ए मैं उसके बाद डेटाबेस मेनेजमेंट सिस्टम, सॉफ्ट्वेयर टो इंटर स्टोर आरगनाईज सिलेक्ट एंडिटीव डेटा, नेटवर्क से मुझा है कि कम्प्यूटर के मुक्तलिब कंपोनेट आपस में जुड़े हुए कैसे, इसको नेटवर्किंग कहा जाता है, ठीक है? पतर रजम वाली चीज़ है, ठीक हो गया, उसके बाद हम इसके आगे डेट कॉलेक्ट और औरगनाईज डेटा एंड इनफरमेशन तो बगहरा बगहरा, डीबीमेस इस असवाट्वेर काल्ड डेटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम विच इसपर देटा मैनेजमेंट सॉट्वेर है, इसी तरह Microsoft Access जो है वो स्पेसिफिकली डेटा मैनेजमेंट सॉप्टेर जो के सिर्फ अनाच्रल डेटा मैनेज रखता है ठीक हो गया इस तरह की चीज़े में टाइब्स क्या है हरार्किकल डेटाबेस नेटवर्क डेटाबेस, रिलेशनल डेटाबेस, अब्जेक्ट औरेंटेट डेटाबेस, या टोटल रटा है लेकिन हम इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी कल में आप पर एक्स्प्रेशन प्रवाइड कर दोंगा कि वरहाल इतना भी आप रटे में नक हो जाए क्योंकि मेरी कोश कुछ इंट्रस्टिंग था रेलेटिवली कोशिश किए बनाने की आपका तो नहीं हो ना कि अहां कि अभी टाइम में आपको लगता है इस दिखाओ मुझे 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 तुनना पड़ेगा सर चार और पांच चैप्टर के वेटेज कितनी है वेड़ा कमस कम 35 नंबर है दो चैप्रस का इसे 35 नंबर का है कल बिस्टे चार चैप्रस है टेस्ट होगे जल्दी करो यार आसा ना गरो यार एप्र मेरेट में देठीने दो अचैए शे कि आप पर दॉटे टाइब टाम कर दो थे एक ते लिए तहना नहीं हां पर यह जुद्धे इस को डिसकस करने शाए ठीक है अधिक वेड़ांगे अधिव सब्सक्रीज अधिवे रखेंगे अधि झब है चाल झार नग्ज में झासरे कि ली।